नमस्कार दोस्तों, V S knowledge electric channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। राजस्थान रोडवेज भर्ती 2023 का इंतजार करने वाले प्रदेश भर के लाखों विद्यार्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी निकल कर सामने आ रही है। कब तक इसकी विज्ञप्ति जारी होगी, परीक्षा एजेंसी कौन सी होगी, क्या इसकी क्वालिफिकेशन होगी, कितने पदों के ऊपर ये भर्ती जारी की जाएगी, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए देखते हैं क्या इन्फॉर्मेशन निकल के सामने आ रही है। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख पा रहे हो, दैनिक भास्कर के न्यूज़ निकल के सामने हरी जयपुर 28 जुलाई 2023 को। कल दिन भर आप लोगों के मन में डाउट रहा कि भर्ती 1500 पदों पर होगी, 2000 पदों पर होगी या फिर 5200 पदों पर होगी। आज के न्यूज़पेपर में सब कुछ क्लियर कर दिया गया है। मैंने कल आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देके चैनल के ऊपर वीडियो अपलोड करके सब कुछ क्लियर किया था। उसके बाद भी आज दैनिक भास्कर में न्यूज़ निकल के सामने आई है। रोडवेज में खाली चल रहे बावन पदों पर होगी भर्ती। जयपुर के न्यूज़ जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, जयपुर के न्यूज़ निकल के सामने आ रही है। राजस्थान रोडवेज की ओर से युवाओं के भविष्य को लेकर अच्छी खबर निकल के सामने आ रही है। रोडवेज में अब तक जल्दी ही पाँच हज़ार से अधिक पदों पर ड्राइवर, कंडक्टर और एलडीसी सहित अन्य पदों पर भर्ती होगी, जिसमें आईटीआई विद्यार्थियों के लिए कितने पदों पर भर्ती होगी वो भी आपको इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाले हैं। आगे इसमें बताया गया है कि रोडवेज ने इस संबंध में प्रस्ताव सरकार को भेजा है। आपको पता है कि मार्च 2023 में ही राजस्थान सरकार को प्रस्ताव भेज दिया था बावन सौ पदों के लिए, जिसमें रोडवेज ने अभी तक वित्तीय स्वीकृति जारी नहीं की। इसके संबंध में मुख्य सचिव श्रीमती उषा शर्मा सहित प्रमुख सचिव रोडवेज के उस, उनकी मीटिंग हुई थी। उस मीटिंग में भी ये तय किया गया था कि जल्दी ही राजस्थान रोडवेज की विज्ञप्ति जारी की जाएगी। अगस्त माह में वित्तीय स्वीकृति जारी कर दी जाएगी और अगस्त में विज्ञप्ति जारी कर दी जाएगी। आगे इसमें बताया गया है जिसे मंजूरी मिलने के बाद भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। रोडवेज प्रशासन में कर्मचारियों के कैडर के लिहाज से बात की जाए तो वर्तमान में करीब बारह हज़ार कर्मचारी बारह हज़ार कर्मचारियों काम कर रहे हैं, यानी वर्तमान समय में बारह हज़ार कर्मचारी लगे हुए हैं, जिसमें भारी कमी है राजस्थान रोडवेज में। रोडवेज प्रशासन ने राज्य सरकार से बावन सौ पदों पर भर्ती किए जाने की मंजूरी मांगी है। कल काफ़ी विद्यार्थियों के मन में यह डाउट था कि पंद्रह सौ पदों के ऊपर भर्ती की जाएगी, दो हज़ार पदों के लिए भर्ती की जाएगी। आज आपको स्पष्ट रूप से बताया गया है कि बावन सौ पदों की भर्ती के संबंध में मंजूरी मांगी गई है, ना कि दोबारा से प्रस्ताव बनाकर भेजा जाएगा, पंद्रह सौ बारह सौ पदों के लिए भर्ती जारी की जाएगी, बावन सौ पदों के लिए भर्ती जारी की जाएगी, जो कि पहले भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दी गई है। आगे इसमें बताया गया है इस संबंध में रोडवेज अधिकारियों की राज्य सरकार से चर्चा हो चुकी है। मैंने आप लोगों को बताया कि परसों ही ट्वीट करके कि मुख्य सचिव श्रीमती उषा शर्मा के साथ में रोडवेज के जो एमडी है, सचिव है, उनके साथ में मीटिंग हो चुकी है और जल्द ही अगस्त माह में वित्तीय स्वीकृति यहाँ पे देखने को मिलेगी आप लोगों को और विज्ञप्ति भी जारी हो जाएगी। यह स्थिति तो तब की है जब राजस्थान रोडवेज प्रशासन इन दिनों बसों और कर्मचारियों दोनों की कमी से जूझ रहा है। एक तरफ जब मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने बजट घोषणाओं में एक हज़ार बसें सर्विस मॉडल में देने की घोषणा की थी, वहीं रोडवेज की ओर से पाँच सौ नब्बे बसों की खरीद प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। दोस्तों, नई बसें आ रही है तो नई बसों के लिए ड्राइवर भी चाहिए, कंडक्टर भी चाहिए, टेक्निकल कर्मचारी भी चाहिए, पूरा स्टाफ चाहिए, जब भी तो बस आगे चल पाएगी। इसकी कमी को पूर्ति करने के लिए जल्द ही बावन सौ पदों के लिए वित्तीय स्वीकृति यहाँ पे अगस्त माह में यानी अगले महीने में जारी हो जाएगी। और जहाँ तक मुझे जानकारी है कि अगस्त लास्ट तक या सितंबर के फर्स्ट सप्ताह में विज्ञप्ति आप लोगों को देखने को मिलेगी। आप लोग अपनी तैयारी जारी रखें। आगे इसमें बताया गया कि ऐसे में roadways प्रशासन के सामने कम मेन पावर के साथ बसों का संचालन करना एक बड़ी चुनौती बन गई है। तो दोस्तों, अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि किन किन कितने पदों के ऊपर, किस डिपार्टमेंट में कितने पदों के ऊपर यह विज्ञप्ति जारी होगी और परीक्षा एजेंसी कौन सी होगी। जैसे कि कल आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दी थी कि या तो कर्मचारी चयन बोर्ड के माध्यम से एग्जाम करवाई जाएगी जब भी वित्तीय स्वीकृति जारी होती है अगले महीने में। कर्मचारी बोर्ड नहीं करवाता तो आरपीएससी के माध्यम से करवाई जाएगी। अगर आरपीएससी भी नहीं करवाता है ये भर्ती तो राजस्थान रोडवेज प्रशासन अपने स्तर के ऊपर, जैसे कि पहले भी करवा चुका है, राजस्थान रोडवेज अपने स्तर के ऊपर यह परीक्षा करवाएगा और जल्द ही इस परीक्षा का आयोजन होगा। अब मैं पदों की संख्या की बात करूं, इसमें कितने पदों के ऊपर किस विभाग में भर्ती होगी वो आप लोगों को, जैसा कि आप सभी को विदित है कि 2013 के बाद में यह भर्ती नहीं आई है। 10 साल के लंबे इंतजार के बाद में 2023 में भर्ती की विज्ञप्ति जारी होने जा रही है। तो इसमें पदों की संख्या किस हिसाब से होगी ये आप लोग देख पा रहे हो। 14 जनवरी 2023 के अकॉर्डिंग ये यहाँ पे डिक्लेयर किया गया था। कनिष्ठ अभियंता बैक के सौ पदों के लिए होगी। कनिष्ठ विधि अधिकारी 25 पद होंगे। कनिष्ठ लेखाकार के 150 पद होंगे। सिकर लिपिक के 20 पद होंगे। सहायक यातायात निरीक्षक के 125 पद होंगे। उप भंडार निरीक्षक के 100 पदों के ऊपर यह विज्ञप्ति जारी की जाएगी। इसके साथ ही संगणक के 100 पदों के लिए विज्ञप्ति जारी होगी। आगे बात करें यहाँ पे तो कनिष्ठ सहायक के 130 पदों के लिए विज्ञप्ति जारी होगी। ऑर्टिजन ग्रेड तृतीय यानी आईटीआई विद्यार्थियों के लिए, जिसमें इलेक्ट्रीशियन है, फिटर है, मैकेनिकल है, डीजल है, इन सभी के लिए 1500 पदों के लिए भर्ती यहाँ पे जारी की जाएगी। जिसमें परिचालक के पदों की बात करें यहाँ पे तो 2000 परिचालक के पदों की भर्ती की जाएगी। इसके बाद में चालक के पदों के लिए 1000, इस प्रकार से बावन सौ पदों के लिए विज्ञप्ति जारी की जाएगी। तो दोस्तों, आप लोग अपनी तैयारी जारी रखें। जल्द ही बावन सौ पदों के लिए बावन सौ पदों के लिए विज्ञप्ति जारी हो जाएगी। जैसे सीधी भर्ती हेतु स्वीकृत पदों की बात करें यहाँ पे तो छः हज़ार दो सौ बारह पद यहाँ पे स्वीकृत हैं, लेकिन इनमें से बावन सौ पदों के लिए वित्तीय स्वीकृति जारी की गई है। हो सकता है कि पदों की संख्या में वृद्धि भी हो जाए, ये आगे देखने की बात होगी।
दूसरी बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि यहाँ पे 590 बसों की जो खरीद प्रक्रिया है, इनके टेंडर प्रक्रिया भी यहाँ पे शुरू हो चुकी है। जो भी है, मैं आपको छोटी सी अपडेट देना चाहूँगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सत्ताईस जुलाई 2023 की न्यूज़ निकल के सामने आ रही है। जयपुर राजस्थान रोडवेज में नई बसों की खरीद से जुड़ी खबर है। तीन प्रमुख कंपनियों ने दिखाई roadways के टेंडरों में रुचि। कल हुई प्री ब्रीड मीटिंग में शामिल तीन प्रमुख कंपनियां टाटा, अशोक लेलैंड और Eicher company pre bidding meeting में शामिल। 20 अगस्त को खोले जाएंगे नई बसों की खरीद फरोख्त के टेंडर। तो दोस्तों 590 नई बसों की प्रक्रिया यहाँ पे शुरू हो चुकी है। इसके साथ ही आप लोगों की वित्तीय स्वीकृति वित्तीय स्वीकृति अगस्त माह में मिल जाएगी। आप लोग अपनी तैयारी लगातार जारी रखें। विभाग कभी भी विज्ञप्ति जारी कर सकता है। जैसे ही और कोई इन्फॉर्मेशन होगी आप लोगों को सबसे पहले चैनल के माध्यम से उपलब्ध करवा दी जाएगी। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।